Kargil के युद्ध में ये पहले पलटवार, पहली जीत और चोटी पर लहराते पहले तिरंगे की कहानी है। असली होने के बावजूद ये कहानी पूरी फिल्मी है, जहां हीरो को एक नहीं, दो नहीं, अट्ठारह गोलियां लगती हैं, वो फिर भी जंग में डटा रहता है और तिरंगा लहराकर जिंदा लौटता है। ये कहानी टू राजपुताना राइफल्स के उन सभी वीरों को भी समर्पित है जो तोलोलिंग के असंभव मिशन के लिए निकले थे। और ये कहानी सुनाएंगे तोलोलिंग के महावीर दिगेंद्र सिंह कोबरा, जो मौत के मुंह से वापस लौटे अड़तालीस पाकिस्तानियों को मौत के घाट उतारकर।
मेरा मुन्ना भर्ती कर ले हो सुन रगरूटी सरदार। अरे मेरा बच्चा भर्ती कर ले हो सुन रगरूटी सरदार। अरे बुरी गति हो रही सूरों की, इज्जत है कायर कूरों की, करे परोपकार से प्यार, मेरा मुन्ना भर्ती कर ले हो सुन रगरूटी सरदार। जय हिंद, नमस्कार, Vande Mataram. इस बॉडी में जो डी एन ए है वो एक आजाद हिंद सैनिक की पुत्री का डी एन ए है।
अच्छा।
और एक आजाद हिंद सैनिक का डी एन ए है। मेरे नाना जी आजाद हिंद में शहीद हो चुके थे। उन्नीस सौ अड़तालीस की लड़ाई में मेरे पापा के पांच गोलियां लगी थी पीर बड़े सिंह की पहाड़ी पर। हमारे पापा जी यही कहते थे, बेटा इस धरती का नाम वीर भोगा वसुंधरा है। तो सत्य की जीत होती है हमेशा बेटा, और वीरों की जीत होती है।
नाना स्वतंत्रता सेनानी, पिता भारतीय सेना के वीर योद्धा। सैंतालीस अड़तालीस के युद्ध में ग्यारह गोलियां खाने के बाद भी हार नहीं मानी थी। यही संस्कार अपने बेटे को दिए और सेना में भर्ती होने को प्रेरित किया। जितना समय दिगेंद्र ने भारतीय सेना में बिताया, उतने ही किस्से उनके नाम के साथ जुड़ते चले गए।
तो ये कोबरा क्यों कहते हैं आपको, ये नाम कैसे कमाया आप?
पवन ऑपरेशन श्रीलंका में शुरू होगा तो हमारी बटालियन के छत्तीस आदमियों को वहां बुलाया गया था और उसमें हमारी प्लाटून को नियुक्त किया गया।
अच्छा।
तो वहां हमें पंद्रह बीस दिन या महीना दो महीना हो चुके थे। तो वह जनरल साहब की गाड़ी में ऐसे जीप में चलते रहते थे। एक दिन क्या हुआ कि ऐसे पुलिया थी और उसके नीचे से वो पानी बहता था और उस पुलिया को हमने ऐसे, जनरल साहब की गाड़ी थी यहाँ से क्रॉस होती है और हमारी ओपन जीप थी, उसमें मैं इस साइड में ऐसे बैठा हुआ था, इस साइड मेरा दूसरा साथी था, दो सामने थे।
हम्म हम्म हम्म
तो वो मेरी नजर मतलब ऐसे थी, तो वो एल टी टी ने ऐसे ग्रेनेड निकाला और ऐसे फेंकना चाहा जनरल साहब की गाड़ी में, तो जनरल साहब की तो स्पीड से निकल गई और वो हमारी गाड़ी आ गई और मेरी नजर उस पर पड़ी।
हाँ। हम्म हम्म
वो निकला, निकलते ही मैंने उसको कैच करा और उसी उग्रवादी को ठोक दिया वापिस, उसका यहाँ लगा और लगते ही वो बड़ाम दे फटिया और मैं गाड़ी में लेट गया और लेटते वो बड़ाम दे जैसे ही फटिया और वो उग्रवादी तो खत्म, धुआं दो रहा, हमने गाड़ी बचाई, आगे चले गए।
हम्म हम्म अच्छा।
तो जनरल साहब पांच किलोमीटर पर गए तो वहां रोका, तो उन्होंने पूछा, बोले वो उग्रवादी का ग्रेनेड उग्रवादी को ही ठोक दिया, वो जवान कौन सा था?
हाँ।
बोले सर अपना ये राइफलमैन दिगेंद्र था। बोले दिगेंद्र नहीं, ये तो कोबरा है।
हाँ।
उस दिन से मुझे भारतीय फौज पूरी कोबरा कहने लगी।
बहादुरी के ऐसे ही झंडे बुलंद करते हुए दिगेंद्र सिंह को भारतीय सेना में तेरह साल हो चुके थे जब उन्नीस सौ निन्यानवे में कारगिल युद्ध छिड़ा। दिगेंद्र की यूनिट टू राजपुताना राइफल्स उस समय कुपवाड़ा में थी जब उन्हें करगिल पहुंचने का आदेश दिया गया। तोलोलिंग पे नुकसान पे नुकसान हो रहा था, लेकिन कोई उसको तिरंगा लहरा नहीं रहा था वहां पर।
जी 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 जिस तोलोलिंग का जिक्र करते वो turning point of Kargil war था, जो हमारा सौभाग्य, हमारी बटालियन टू राजेव का सौभाग्य था कि उस पर उससे पहले उस पर तीन बटालियन ने हमला किया था।
हम्म हम्म हम्म
एक बटालियन के सोलह सैनिक, एक के अठारह और एक के बाईस शहीद हुए थे और एक बटालियन की तो डेड बॉडी भी चौदह दिन बाद उठाई थी। लेकिन वहां कैजुअल्टी पर कैजुअल्टी हो रही थी, कोई कामयाबी नहीं। इकतीस मई को हमारी यूनिट को दिया टास्क वहां तोलोलिंग पे। तोलोलिंग पे हमारे सी ओ साहब थे कर्नल एम बी रविंद्रनाथ।
जी।
तो वो बोला कि भाई अपने छत्तीस घंटे का टाइम मिला कारगिल जाने के लिए, तो हम वहां कुपवाड़ा से छत्तीस का चौबीस घंटे में पहुंच गए।
हम्म
द्रौपदी कुंड नाम की जगह एक, वहां पर हमारी बटालियन को बोलो क्लाइमेट शूट करो फटाफट फटा, पहाड़ियों पर जा करके हम दौड़ दौड़ के पहाड़ियों पर जाते थे सांस, क्योंकि अल्टीट्यूड में पहले गए थे लेकिन अभी नए ताजा गए तो क्लाइमेट शूट तो करना ही पड़ता है।
आपकी उम्र उस समय कितनी थी?
मैं उस टाइम पे बिल्कुल जवान था, तीस साल का, यानी कि जवानी की असली जवानी तीस साल ही होती है, तो उस टाइम तीस साल का था मैं।
अच्छा। हाँ, तीस साल के थे।
हाँ।
हाँ।